हेलो दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से आपका अपने प्यारे चैनल यूनि गार्डेन गार्डेन में स्वागत है चैत नौरात्री का प्रारम होने वाला है और सभी लोग जानते हैं कि हमारे चैत नौरात्री में गुढ़हल के रेड कलर के देवी फूल की डिमांड काफी बढ़ जाती है तो ऐसे में यदि आपने अपने यहां गुढ़हल के प्लांट लगाए हुए हैं और आप चाहते हैं कि पूरी नौरात्री आपके हां गुढ़ल का प्लांट जो है जबरदस्थ फ्लावरिंग करता रहे किसी भी दिन नागा नहो तो आज हम इस वीडियो में आपको ऐसी जबरदस्थ ट्रिक बताने जा रहे हैं जिसकी अपलाई करने से आपके गार्डेन में आपके पॉट में भी लगे हुए गुढ़ल के फूल में जबरदस्थ फ्लावरिंग होगी और पूरी नौरात्री आप इस देवी फूल को प्राप्त कर सकेंगे जैसा कि हम सब्ली लोग जानते हैं कि गुढ़ल की काफी वैराइटी या मार्केट में बड़ी ही आसानी से उपलब्द हो जात हैं कि आप पूरी नौरात्री जबरदस्थ तरीके से फूल प्राप्त कर सकें तो आप देशी वराइटी के गुढ़ल को जरूर लगाईए आज हम जो सिक्रेट बताने जा रहे हैं आपको उसको अपलाई करने से पहले आपको ये मेन समाधान है वो इसी बैग में छिपा तो आप देखेंगे कि आपके हाँ जबरदस्थ तरीके से रिजल्ट सामने आने वाला है वो ट्रिक मैं लाश्ट में बताऊंगा आपको पहले ही इस चीज को जान लीजिए कि ये है क्या और इसको अपलाई कैसे करना है कोई भी मिट्टी हो नार्मल मिट्टी हो कभी आपन पहले आप ये चीज अपलाई कर ले और फिर हम आपको वो जबरदस्थ ट्रिक बताने जा रहे हैं कि इसके बाद उसकी अपलाई करने से कोई चांस नहीं बचेगा कि आपके गार्डन में फ्लावरिंग न हो जी हाँ ये अपलाई करने के बाद का नतीज़ा है जैसा कि बहुत ज़्यादा होगी पूरी नवरातरी आप इस चीज के अपलाई करने के बाद फूल प्राप्त कर सकेंगे अब बात करते हैं कि इसको अपलाई कैसे करना है जी हाँ दोस्तों ये डियेपी के दाने हैं आपने अपने पॉर्ड में कभी भी फर्टिलाजर दिया हो या न दिया हो लेकिन इस चीज को आप नौरातरी से पहले अपलाई कर देंगे कम से कम एक हपता पहले यदि ये कर देंगे तो आपको रिजल्ट तुरंत नौरातरी में ही देखने को मिलने लगेगा बस कुछ दाने लीजे डियेपी के और उसे उसको देने से पहले आपको पाठ है तो थोड़ी से मातरा बढ़ा दीजे और छोटा पाठ है तो दो चार पांच छे दाने डाल दीजे और इसको अपलाई करके वाटरिंग भरपूर वाटरिंग करके छोड़ दीजे देखेंगे कि बहुत ही जबरदस तरीके से इसका रिजल्ट आपको सामने आएगा प्रतेग डाली पे भर-भर के कलिया आनी शुरू हो जाएंगे आप अचम्भे में आने लगेंगे और इसके बाद एक तरीका होता है अगर आपने ये तरीका अपलाई किया और आपको रिजल्ट नहीं आ रहा है तो उसकी कमी क्या होती है वो मैं आपको बताने जा रहा हू आपके गुढ़ल के प्लाnte में कलिया तो भरपूर आ रही है लेकिन वो फूल में कनवर्ट नहीं हो रही है ऐसा इस करण से भी होता है कि आपके गुढ़ल के प्लांट में एक बिमारी लग गई है देखा कि आप देख रहे हैं कि ये सभी चीज ही उसस्चीज का कारण है क जिससे आपकी कलियों के चारो तरफ से ये चीजें लिपड जाती है और जिसके कारण आपकी कलियां फूल में convert नहीं होती है और वो खराब हो जाती है यदि ये काफी मातरा में बढ़ जाया जैसा कि आप देख रहें कि इस कली के चारो तरफ ये सफेद कलर, वाइट कलर के ज जो नैचुरल ब्यूटी होती है उसकी ताकत होती है उसको ये सोख लेते हैं और उसके बाद कलियां फूल नहीं बन पाती है तो जी हाँ दोस्तों ये है मीली बाक्स आमतव पस सभी देशी गुड़हल के प्लांट में हो या हाइब्रीड गुड़हल का प्लांट हो सभी मे ये चीजें देखने को आती है यदि आप सुरुवाती दोर में इनका रोक्थाम नहीं करते हैं तो ये बड़ी तेजी से आपके अन्य पॉटो में भी पहुंच जाएंगी और गुड़हल के प्लांट में बिसे सुरूप से ये लग जाती है और इस मौसम में तो बहुत ते प्लांट में से जड़ करके नीचे गिरने सुरू हो जाएंगे और आपका प्लांट साफ हो जाएगा दूसरी अदि आप ऐसा कर दीजे फिर उसके बाद एक मैजिक नाम से एक कीट नासक दवा भी आती है उसको आप अपलाई करिए अपने हैं वो एक बार उसका उप्योग करेंगे तो फिर उसके बाद दुबारा उस प्लांट पे इस तरह के मिली बक्स आपको दिखाई नहीं देंगे और आपकी सारी कलिया जो है फूल में कनवर्ट होने लगेंगी और यदि आप घरेलू नुक्स का आजमाना चाहते हैं तो आप एक सैंपू जो मार्केट में 5 एक रुपए का मिल जाता उसको ले आईए उसको पानी में घोल लीजिए घोल करके इस प्रे बाटल में डाल करके आप इस पर अप्लाई करेंगे तो उसका भी बहुत ही तगड़ा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और मिली बक्स से आपको छुटकारा मिल जाएगा य जैसा कि आप देख रहे हैं इसके फूल की साइज काफी बड़ी है हमने जो तरीका आपको बतलाया वही तरीका हमने इसमें भी इस्तेमाल किया काफी दिनों से इसमें कोई फूल और कलिया नहीं आ रही थी लेकिन जैसे ही हमने इसमें डिएपी का इस्तेमाल किया कि बहुत सामने आने तुरू हो गए पिड़ते डाल पे इसमें दो दो तिन तिन कलियां भी बनने लगी और धीरे धीरे यह जो है फूल में भी कनवर्ट होने लगे जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसके जो हमारे पहले फूल की जो साइज थी बहुत ही छोटी होती थी किसी रिजन से ल आपके गार्डन में आपके गुढ़र के प्लांट में कोई बिमारी तो नहीं लगेगी सफेद रंग के जो मच्छर होते हैं वो भी आपके गुढ़र के प्लांट में नुकसान होता है तो जैसा कि आप देख रहें कि हमने सभी घरों में ये मच्छड को मारने वाला जो ये जीट है ये आम तोरकर सभी घरों में मिल जाएगा इसमें तो काफी मात्रा में डेंगु अगर तो भी काफी बचा होता है इसको भी आप अपने प्लांट में करीब 15 दिन के अंतर पे साथ इसमें जो मकणियां अगरा जाला मनाती हैं इसकी महक और इसके केमिकल की वजह से वो भी उसमें नहीं आएंगे और आपका प्लांट जो है भरपूर फ्लावरिंग करेगा एक बार आप हमारी इस वीडियो में बताई गई जानकारी को अपने यहां जरूर अपनाईए उसका रिजल्ट देखिएगा और उसके बाद आपके प्लांट में जो रिजल्ट आता है तब आप उसके बारे में कमेट करके जरूर बतलाईएगा क्योंकि आप जब comment करते हैं तो उससे हमारा होसला भी बढ़ता है और हमको लगता है कि हमारी बताई गई बातों से किसी को कुछ भी फायदा हो रहा हो तो यह अच्छा भी लगता है तो आप यदि हमारे चैनल से नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लेजिएगा बेल आइकन को जरूर पूस कर दीजेगा ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे इस प्लांट में भी हमने इसको अपलाई किया था उस सेम वही चीज़ यह मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ लेकिन अपन कर दो नहीं हमारे इसकी जादरान कोई मैं वहीं हूँ चलत प्लांट वाले आप जिज़ आड़किन वहीं हूँ हूँ थाजरा दूस कि यह भीज़ दो मॉटक्हार वैं उत्याज।